Hello friends, welcome to my channel. आइए जानते हैं लोराटाडिन टैबलेट के बारे में। लोराटाडिन एक एंटीहिस्टामाइन के रूप में कार्य करता है। यह प्रभावी रूप से पित्ती और अन्य प्रमुख त्वचा प्रतिक्रियाओं का भी इलाज करता है और इसका उपयोग एलर्जिक राइनाइटिस और पित्ती के इलाज के लिए किया जाता है। इसी के साथ आइए जानते हैं लोराटाडिन के बारे में जानकारी ले लेते हैं। आप सबको पता ही होगा कि लोराटाडिन एक एंटीहिस्टामाइन के रूप में कार्य करता है और इसका उपयोग एलर्जिक राइनाइटिस और पित्ती के इलाज के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, यह मौसमी एलर्जिक राइनाइटिस के नाक और गैर नाक लक्षणों को भी राहत देने में प्रभावी होता है। यदि आप अस्थमा, किडनी और लीवर के मुद्दों, स्थितियों से पीड़ित हैं तो दवा शुरू करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श ज़रूर करें। जो महिलाएं गर्भवती होती हैं, स्तनपान कराती हैं, उन्हें इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करना चाहिए। लोराटाडिन का प्रभाव गुर्दे पर होता है या नहीं, आइए जानते हैं। कभी-कभी लोराटाडिन से किडनी को नुकसान पहुंच सकता है, इसीलिए डॉक्टर की सलाह के बिना लोराटाडिन टैबलेट का उपयोग ना करें। अपने डॉक्टर के निर्देशों के अनुसार ही दवा लें। इस दवा के साइड इफ़ेक्ट्स चक्कर आना, मतली, थकान, ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। दवा के कारण उनिंदापन हो सकता है, इसलिए सलाह दी जाती है कि अपने आप मशीनरी या गाड़ी ना चलाएं यदि आप लोराटाडिन की टैबलेट ले रहे हैं तो। लोराटाडिन का उपयोग कब किया जाता है, ये मैंने आपको शुरू में भी बताया है। लोराटाडिन का उपयोग एलर्जिक राइनाइटिस में किया जाता है, हाइव्स अर्टिकेरिया में भी किया जाता है। कुछ कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, घबराहट, थकान, सिर दर्द, फड़कन। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ लोराटाडिन के इंट्रैक्शन क्या-क्या हो सकते हैं, आइए ये भी जानते हैं। जब भी आप एक से अधिक दवा लेते हैं, इससे किसी अन्य खाद्य पेय पदार्थों के साथ मिलाने पर इंट्रैक्शन होने का खतरा हो सकता है। तो आप सब जान ही गए होंगे कि लोराटाडिन के साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, यह कैसे काम करता है, यह किस चीज़ में नुकसान पहुंचाता है, किसमें नहीं, मैंने आपको सब बता ही दिया है फ्रेंड्स। तो मैं आप सभी से यह कहना चाहूँगी कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है नीचे कमेंट कर दिया करें और मेरी वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब, लाइक करवाना ना भूलें। धन्यवाद।